Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज अपने अरे के Playlist का वीडियो नंबर 78 करने जा रहे हैं। आज ये गीक्स फॉर गीक्स का POTD का आज का क्वेश्चन है। मीडियम मार्क्ड है बट एक्चुअली में काफ़ी ईजी है ये, ठीक है। क्वेश्चन का नाम है anti diagonal traversal of matrix. देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। और काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है एक्चुअली में, Microsoft, Amazon और Meta के onsite इंटरव्यू में पूछा गया था ये क्वेश्चन। ओके, तो देखते हैं क्वेश्चन क्या है। ये बोलता है कि एन स्क्वायर, एन मतलब एन स्क्वायर मैट्रिक्स दे रखा है, एन क्रॉस एन मैट्रिक्स दे रखा है, ठीक है। आपको एक अरे रिटर्न करना है, एक अरे रिटर्न करना है जिसमें एंटी डायगोनल फैशन में सारे एलिमेंट्स स्टोर्ड हों, ठीक है। मतलब top left most to right bottom right most order in an element of anti diagonal I comma J, ठीक है। Surrounding elements will be I plus one J minus one, I minus one J plus one. इसका मतलब क्या हुआ, मान के चलते हैं ये है आई कॉमा जे, ठीक है। तो इसके, इसका सराउंडिंग एलिमेंट कौन होगा, इसके जस्ट पीछे होगा ये वाला एलिमेंट थ्री, जो कि कौन है, I minus one J plus one है, अगर ये आई कॉमा जे होता तो। और ये उसके बाद वाला एलिमेंट ये आना चाहिए, यानी कि I plus one J minus one. Okay, तो ये यही बोल रहा है कि एंटी डायगोनल फैशन में आपको प्रिंट करना है बस, ठीक है। सिंपल सी भाषा में अगर बोलूँ तो बस आपको ट्रैवर्सल कुछ ऐसे करना है, ऐसे, फिर एक डायगोनल ये हो गया, फिर तीसरा डायगोनल ये हो गया, चौथा डायगोनल ये हो गया, पांचवा डायगोनल ये हो गया। तो देखो आउटपुट कुछ ऐसा होगा। आउटपुट एक 2D Array में ही भेजना, सॉरी सिंग 1D Array में भेजना है, है ना, 2D Array में नहीं भेजना है, 1D Array में भेजना है आपको आउटपुट को, ठीक है। देखो थ्री, उसके बाद टू फोर, सेकंड डायगोनल, तीसरा डायगोनल थ्री फाइव सेवन, चौथा डायगोनल वन एट, पांचवा डायगोनल नाइन, ठीक है। तो 1D Array में आपने रिटर्न करके भेज दिया एंटी डायगोनल ट्रेवर्सल। तो मैं इसका जो अप्रोच बताऊंगा ना वो काफ़ी सिंपल और लेमन, जो सबसे बेसिक तरीका किसी के दिमाग में आएगा उसी वे में मैं इसको सॉल्व करूंगा। और भी बहुत सारे तरीके हैं इसको सॉल्व करने के, यूजिंग मैप आप सॉल्व कर सकते हो, बी एफ एस से सॉल्व कर सकते हो, बहुत सारे तरीके हैं, बट मैं आपको सबसे सिंपलेस्ट तरीका बताऊंगा। ओके, तो देखो मैं क्या अप्रोच लगाऊंगा, जैसा मुझे आउटपुट चाहिए वैसा ही मैं ट्रेवर्सल मार लूँगा, बहुत सिंपल तरीके से। इसका इंग्लिश में अगर मैं बोलूँ कि I will traverse in a manner in which the output is required, exactly इसी मैनर में ट्रेवर्सल मारेंगे जिस तरह हमें आउटपुट चाहिए। देखो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि देखो आपको आउटपुट ऐसा चाहिए ना, पहले ये डायगोनल, फिर ये डायगोनल, फिर ये डायगोनल एंड सो ऑन। तो मैं इसी वे में ट्रेवर्सल करूँगा। सबसे पहले देखो तो जो भी डायगोनल होता है उसका पहला एलिमेंट कहाँ से स्टार्ट होता है, ये रो से स्टार्ट हो रहा है, पहले रो से। उसके बाद नीचे का एलिमेंट जाते हैं टू फोर थ्री फाइव वन, है ना। तो अब एक चीज़ ध्यान दो, मुझे ये तो पता है ना कि पहला रो कौन सा है, ठीक है। रो मेरा ज़ीरो है, राइट। और पहले वाले डायगोनल की बात करें तो कॉलम क्या है देखो, तो कॉलम ज़ीरो है, ठीक है। तो रो ज़ीरो कॉलम ज़ीरो तो प्रिंट कर दिया मैंने। उसके बाद रो तो ज़ीरो ही रहेगा, कॉलम चेंज होगा, कॉलम वन हुआ, ठीक है। उसके बाद रो और कॉलम को मैंने प्रिंट किया, यानी कि ज़ीरो कॉमा वन को, ज़ीरो कॉमा वन में कौन है, टू है, तो टू हमने प्रिंट कर दिया, ओके। इसके बाद देखो टू के मतलब अब हमें इसी डायगोनल को फॉलो करना है ना, ठीक है। तो डायगोनल को जब फॉलो करोगे तो देखो ना, अब इसके बाद मैं जब यहाँ आऊँगा तो कॉलम घटेगा, यानी कि कॉलम माइनस माइनस होगा और रो भी बढ़ जाएगा ना, नेक्स्ट रो में आ गए तो रो भी प्लस प्लस होगा, ठीक है। तो कॉलम माइनस माइनस किया तो कॉलम ज़ीरो हो गया, रो प्लस प्लस किया तो रो वन हो गया। अब देखो वन कॉमा ज़ीरो में कौन एलिमेंट है, फोर है, तो फोर को प्रिंट कर दिया, ठीक है। फिर से वही करेंगे, कॉलम माइनस माइनस करेंगे तो कॉलम ज़ीरो हो चुका था, कॉलम अब माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। और रो प्लस प्लस करेंगे तो रो आ जाएगा two, but column minus one हो चुका है, है ना, तो मतलब जो कि आउट ऑफ बाउंड हो चुका है, मतलब इतना ही तक डायगोनल था, यानी कि सेकंड डायगोनल जो है ना इतना ही तक एलिमेंट्स था उसका, टू कॉमा फोर तक ही, ठीक है। ये खत्म हो गया, ओके। यानी कि ये कॉलम भी हमने प्रिंट कर लिया। सबसे पहले याद है ये वाला कॉलम प्रिंट किया था, उसके बाद ये वाला कॉलम से स्टार्ट करके पूरा प्रिंट कर लिया। अब आते हैं लास्ट कॉलम में, ठीक है। रो ज़ीरो से ही स्टार्ट होगा हमेशा, ठीक है। तो रो कॉमा कॉलम में कौन एलिमेंट है भाई, जीरो कॉमा टू में थ्री है, थ्री को मैंने प्रिंट कर लिया। इसके बाद फिर वही कहानी, थ्री के बाद कौन है, ये है, तो रो देख रहे हो कॉलम घट रहा है, यानी कि कॉलम माइनस माइनस हो रहा है और रो बढ़ रहा है, रो प्लस प्लस हो रहा है, ठीक है। तो कॉलम माइनस माइनस करेंगे तो कॉलम की वैल्यू वन हो जाएगी, रो प्लस प्लस करेंगे तो रो की वैल्यू वन हो जाएगी। तो वन कॉमा वन में कौन है, फाइव है, फाइव को प्रिंट कर दिया, ठीक है। उसके बाद फिर से वही होगा, कॉलम माइनस माइनस करेंगे तो कॉलम जीरो हो जाएगा, रो प्लस प्लस करेंगे तो रो टू हो जाएगा। टू कॉमा जीरो में कौन है, टू कॉमा जीरो में सेवन है, सेवन प्रिंट हो गया। फिर कॉलम माइनस माइनस करेंगे तो कॉलम माइनस वन हो जाएगा और रो जो है तीन पर चला जाएगा। दोनों आउट ऑफ बाउंड हो गए हैं, तो मतलब ये डायगोनल हमारा खत्म हो चुका है, हमने ये डायगोनल भी प्रिंट कर लिया, ओके। इसके बाद जब कॉलम आगे बढ़ेगा तो कॉलम भी आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा, मतलब हमने अभी तक क्या कर लिया, हमने अभी तक किनको किनको प्रिंट कर लिया, हमने अभी आधा अरे का डायगोनल ट्रैवर्सल कवर कर लिया है, 2D Array का आधा एंटी डायगोनल कवर कर लिया, आधा मतलब ये, ये, ये मिडल तक कवर कर लिया है ना, मतलब हमारा जो मैट्रिक्स था है ना उसका हाफ, इतने पार्ट को पूरा हमने कवर कर लिया, ठीक है। इतने पार्ट में देखो स्टार्टिंग कहाँ से हो रहा था हर बार डायगोनल का, यहाँ से स्टार्ट हो रहा था, ये डायगोनल, ये डायगोनल यहाँ से स्टार्ट हो रहा था, ये डायगोनल यहाँ से स्टार्ट हो रहा था, ठीक है। तो हमने उनको कवर कर लिया। अब बा, बा, बारी आती है जो नेक्स्ट हाफ है, मतलब मैट्रिक्स का पहला हाफ तो हमने कवर कर लिया, अब ये वाला पार्ट बचा है ना, इसको अब हमें ट्रैवर्स करना है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऑब्जर्व करो।
अब इस सेकंड हाफ वाले को प्रिंट करने के लिए देखो अब वैसे यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा क्योंकि ये तो हमने कवर कर लिया था, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, रो वन से स्टार्ट करूँगा, ठीक है, रो इज इक्वल टू वन से स्टार्ट करूँगा, ओके। और कॉलम हर बार यहाँ से स्टार्ट होगा, कॉलम एन माइनस वन से स्टार्ट होगा हर बार, एन माइनस वन यानी कि लास्ट वाला कॉलम, ठीक है, क्योंकि देखो लास्ट वाले कॉलम से ही सेकंड हाफ का एलिमेंट स्टार्ट हो रहा है ना। देखो मैट्रिक्स का सेकंड हाफ का जो एंटी डायगोनल्स है, देखो ऐसे ऐसे जाएगा ना, और वो हमेशा देखो लास्ट कॉलम से ही स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो लास्ट कॉलम से ही हर बार स्टार्ट करेंगे एन माइनस वन से, ठीक है। रो तो वन ही है मेरा, ठीक है, तो एन माइनस वन क्या हो गया, टू हो गया। तो वन कॉमा टू में कौन है भाई अभी, वन कॉमा टू में ये है वन, तो उसको मैंने प्रिंट किया, ठीक है, प्रिंट किया। सेम फिर वही करेंगे, रो प्लस प्लस और column minus minus. Row plus plus किया तो रो क्या हो जाएगा, रो हो जाएगा टू, कॉलम माइनस माइनस करेंगे तो कॉलम हो जाएगा वन, है ना। ये वन था, टू था, तो प्लस प्लस करने पे रो टू हो गया, कॉलम माइनस माइनस करने पे वन हो गया। तो टू कॉमा वन पे कौन है भाई, टू कॉमा वन पे ये है आठ है, तो आठ भी प्रिंट हो गया। फिर से रो प्लस प्लस करेंगे तो रो तीन पे चला जाएगा और कॉलम चला जाएगा ज़ीरो पर, ठीक है। बट रो देखो आउट ऑफ बाउंड हो गया है, है ना। इसका मतलब हमारा ये वाला जो कॉलम था, इसको ब्लू से मार्क करते हैं, ये वाला थोड़ा डायगोनल जो था वो प्रिंट हो गया, ठीक है। अब देखना, ध्यान देना, अब आ, याद करो मैंने क्या बोला था, रो वन से स्टार्ट किया था लास्ट टाइम, इस बार रो टू से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, रो टू से स्टार्ट करेंगे। कॉलम हर बार एन माइनस वन से ही स्टार्ट होगा, देखो इस बार भी कॉलम यही से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो कॉलम टू से ही स्टार्ट किया मैंने, ठीक है। तो row is equal to two में कौन है भाई, row is equal to two में, रो इज इक्वल टू टू और कॉलम टू पे कौन है, नाइन है। फिर से वही करेंगे, रो प्लस प्लस और कॉलम माइनस माइनस, दोनों आउट ऑफ बाउंड चले जाएंगे, ठीक है। तो हम यहीं पर रुक जाएंगे, तो हमारा ये भी प्रिंट हो गया, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो देखा जाए तो हमने इसको दो भाग में तोड़ा, इस ट्रेवर्सल को, पूरे ट्रेवर्सल को हमने दो भाग में तोड़ा। पहला भाग क्या था कि रो इज इक्वल टू ज़ीरो से ही हर बार ट्रेवर्सल स्टार्ट होगा, है ना, ये पहले भाग की बात कर रहा हूँ, ठीक है। Row is equal to zero से ही हमेशा डायगोनल स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और आगे कैसे मूव कर रहे थे, रो प्लस प्लस और कॉलम माइनस माइनस करके, ठीक है। तो ये इतना डायगोनल मत तो मेरे क्या हुए थे कि ये डायगोनल कवर हो गए थे, ये वाले, ये वाले और ये वाले, क्योंकि इन डायगोनल का जो स्टार्टिंग एलिमेंट था हमेशा रो नंबर ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा था, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा ट्रेवर्सल था, यानी कि दूसरे हाफ का जो ट्रेवर्सल था, उसमें याद करो हर बार एलिमेंट जो है, हर बार जो कॉलम था वो एन माइनस वन से ही स्टार्ट हो रहा था। ये कॉलम था इस डायगोनल का, इस डायगोनल का ये कॉलम था, ठीक है। और रो याद करो, row two, row is equal to row one से स्टार्ट हुआ था यहाँ से। रो ज़ीरो से क्यों नहीं स्टार्ट किया, क्योंकि रो ज़ीरो तो कवर हो चुका है ना, ये तो हो ही गया था, ठीक है, इसलिए रो वन से स्टार्ट कर रहे थे यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रो इज इक्वल टू वन से स्टार्ट होगा और कॉलम हमेशा एन माइनस वन से स्टार्ट होगा, ठीक है। फिर वही करते रहेंगे, रो प्लस प्लस और कॉलम माइनस माइनस, बस, और अपने एलिमेंट को रिजल्ट में स्टोर करते चलेंगे, ठीक है। तो अभी जब कोड करेंगे ना तो एग्जैक्टली सेम स्टोरी मैं सुनाऊंगा दोबारा आपको, ताकि आपको और आसान लगे, ठीक है। तो जल्दी से कोड करते हैं और इसको फिनिश करते हैं। तो चलो इसको कोड करते हैं बिल्कुल जैसे सिखाया था वैसे ही। और आप ध्यान दो, ये क्वेश्चन Facebook के onsite इंटरव्यू में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो अब चलो इसका कोड स्टार्ट करते हैं। तो कोड में बोल रखा है कि आपको एक सिंगल अरे में ही भेजना है रिजल्ट को, ठीक है। तो वेक्टर ऑफ इंट है ना, रिजल्ट बना लेता हूँ मैं, ओके, इंट एन निकाल लेता हूँ, मैट्रिक्स डॉट साइज, ठीक है, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स सेम है, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने क्या बोला था, traverse the traverse from the top row, traverse anti diagonals from the top row, ठीक है। काफ़ी सिंपल तरीका से मैंने आपको बताया है। Int j is equal to zero, j is less than n, j plus plus, ठीक है। ये क्या है, ये मेरा कॉलम होगा, ठीक है। अब याद करो रो हमेशा जीरो से स्टार्ट होगा और इंट कॉलम मेरा ये है जो जे है, है ना, कॉलम मेरा वेरी करेगा, ठीक है। जीरो से लेकर एन तक सारे कॉलम्स पर जाएंगे। उसके बाद याद करो मैंने बोला था traverse anti elements, anti diagonal elements को ट्रावर्स करना स्टार्ट करो। कब तक करोगे, जब तक रो लेस देन एन होना चाहिए एंड एंड कॉलम जो है greater than equal to zero होना चाहिए, है ना, ठीक है। और बस रिजल्ट में डालते जाओ, result dot push underscore back matrix of i comma sorry matrix of row comma column, ठीक है। और याद करो मैंने क्या बोला था कि रो तो बढ़े जाएगा और कॉलम घटते चला जाएगा। ये मैंने आपको यहाँ डायग्राम ये ड्रॉ भी करके दिखाया था, तो उसको विजुअलाइज करने की कोशिश करो, है ना। देखो कॉल, ये कॉलम है मेरा, क्योंकि हर कॉलम से मुझे स्टार्ट करना था, और रो फिक्स्ड है, टॉप रो की बात कर रहे हैं हम लोग। ये मेरा फर्स्ट हाफ का मैट्रिक्स का एंटी डायगोनल ट्रावर्सल कंप्लीट कर देगा ये फॉर लूप। अब आते हैं अपने traverse the right half of two D matrix anti diagonal, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको बताया था कि चलो यार इसमें int i is equal to row कहाँ से स्टार्ट होगा, रो वन से स्टार्ट होगा ना, i less than n, i plus plus तक जाएगा, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ कि रो जो है, जो भी आई होगा वहाँ से स्टार्ट होगा, और कॉलम मेरा हर बार एन माइनस वन से होगा ऑलवेज, क्योंकि ये राइट साइड वाला मेरा एंटी डायगोनल मैं प्रिंट कर रहा हूँ, ठीक है। अब वही करना है, traverse the anti diagonal elements, ठीक है, कुछ नहीं है, वही सिंपल है। तब तक चलाएंगे जब तक रो लेस देन एन हो and and column greater than equal to zero हो। ठीक है, और बस सेम चीज़ करना है यहाँ पर भी। इसको आप एक अलग फंक्शन में लिख सकते हो, मैंने रिपीट करके दोबारा यही चीज़ लिख दी है, क्यों, सिंप्लिसिटी के लिए लिख दी है, वरना आप एक फॉर लूप में भी बहुत चीज़ कर, कर सकते हो। ठीक है, जितना कोड सिंपल होगा उतना ज़्यादा रीडेबल होगा और आपको समझ में आएगा, है ना। रिजल्ट सबमिट करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. मेरे Github लिंक में जाना डिस्क्रिप्शन में, वहाँ JAVA का कोड भी आपको मिल जाएगा। Indeed we have solve this question. कोई भी डाउट होता है raise in the comment section और try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.